हेलो फ्रेंड्स, वेलकम तो विक्टर्स किचिन अज हम बनाने जा रहे हैं विक्टर्स स्पेशल अंडा करी ये करी बहुती स्पेशल और यूनीक है और इसको हमें एक नए स्टाइल में बनाएंगे जो कि आपने नैट पर नहीं देखी होगी वैसे तो अंडा करी जादा तर अंडे को उपार कर और फिर उसको फ्राइ करके बनाई जाती है लेकिन हम यहाँ पर अंडा करी कुछ डिफरेंट स्टाइल से ही बनाएंगे तो आईए शुरू करते हैं सबसे पहले इसके इंग्रेडियन्स देख लेते हैं इसके लिए हमें चाहिए 6 अंडे, आईल, बारिक कटा हुआ टेमाटर, बारिक कटा हुआ हराधनिया, बारिक कटी हुई प्यास और ग्रेवी के लिए हमें चाहिए 2 मीडियम साइज की प्यास, 2 कली लहसन, 1 इंच करीब अधरक, 2 टेमाटर की प्यूरी नमक हल्दी कश्मीरी लाज मिर्च काली मिर्च धनिया पाउडर सबसे पहले कांच या स्टील की छोटे साइस की कटोरी लेंगे और उसको अच्छे से ग्रीस कर लेंगे अब अंडे को नोक वाली साइट से थोड़ा सा तोड़ के और सावधानी से उसका एक वाइट हम उस ग्रीस करी हुई कटोरी में निकाल लेंगे बाकी बचे हुए योग पोर्शन को अभी हम साइट में रख देंगे अब एक वाइट में थोड़ा थोड़ा प्यास, हरा धनिया और कटा हुआ टिमाटर डाल देंगे अब इसमें हलका सा नमक और काली मिश डाल देते हैं अब इसको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं अब बाकी बचे हुए अंडे का योग वाले पोर्शन को लेके अंडे को उपर से अच्छी तरीके से खोल करके साफधानी पूर्वग इस मिक्सर के उपर डाल देंगे ध्यान रखिए कि अंडे का योग तूटने ना पाए अब इसी तरह हम सारे अंडों को कटोरी में तयार कर लेते हैं अब एक बड़े कड़ाई लेंगे उसमें स्टेंड पर प्लेट रखकर पानी डालेंगे और पानी गरभ होने के लिए रख देंगे हमने अंडे की सारी कटोरियां तयार कर ली हैं अब हम इनको सावधानी पूरुवग वो स्प्लेट पर अरेंज कर लेंगे अब हम कड़ाई में पानी की मातरा को बढ़ा देंगे पानी हमें उस लेविल तक लाना है जिस लेविल तक कटोरियों में अंडा आ रहा है अब हम कड़ाई के ढखकन को कपड़े से कवर कर लेंगे जिस्से की पानी से जो भाब बनेगी वो कपड़ा एब्जॉर्ब कर ले और भाब कर जो पानी है वो अंडे की कटोरियों में ना गिरे अब हम अंडों को मीडियम हाई फ्लेम पर 10 मिनट तक स्टीम करेंगे जब तक अंडे स्टीम हो रहे हैं तब तक हम ग्रेवी की तयारी कर लेते हैं ग्राइंडर में प्यास लहसन और अदरक पीस लेते हैं अब पैन को गरम करके उसमें 2 टेबिल स्पून ओयल डाल देते हैं तेल गड़म हो गया है अब हम इसमें 2 पते तेजबात के एक छोटा टुकड़ा डालचीनी और एक लाइची डाल देते हैं यह औप्षनल है आप डालना चाहें डाले और ना स्किप भी कर सकते हैं अब हम इसमें पिसी हुई प्यास डालते हैं और इसे भूनते हैं प्यास जब तक भून रही है तब तक अंडों को चेक कर लेते हैं देखिए अंडे अच्छी तरह स्टीम हो गए हैं और देखने में भी बहुत ही बढ़िया लग रहे हैं अब हम गैस को बंद कर देते हैं और थोड़ी देर के लिए अंडों को दुवारा से ढख कर ऐसे ही छोड़ देते हैं दस मिनट हो गए हैं अब हम अंडे की कटोरियों को निकाल लेते हैं और ठंडा होने रख देते हैं ये देखिए, विक्टर्स स्पेशल अंडा करी के लिए अंडे तयार हो गए हैं, ये देखने में जितने सुन्दर लग रहे हैं, खाने में उतने ही स्वाधिश्ट भी होंगे अब ग्रेवी के लिए प्यास भून गई है, और इसमें मसाले डाल लेते हैं, सबसे पहले हम डालेंगे आधा चम्मच हल्दी, एक चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च, थोड़ा सा पानी डाल कर भून लेते हैं मसाला भून गया है, अब इसमें टुमेटो प्यूरी डाल कर भून लेते हैं ये देखिए मसाला अच्छे से भून गया है, उसने ओईल छोड़ दिया है, अब हम इसमें थोड़ा सा नमक डाल देते हैं स्वाधा नुसार नमक को मिक्स कर लेते हैं और इसमें आधा गलास पानी डाल देते हैं अब पैन को ढख कर ग्रेवी को 8-10 मिनट तर मीडियम फ्रेम पर पकाएंगे अब अंडे भी थंडे हो गए हैं, अब चाकू की सायता से उन्हें कटोरी से हम इस तरीके से बाहर निकाल लेंगे सभी अंडो को कटोरी से इसी तरीके से निकाल लेते हैं अंडा करे के लिए ग्रेवी तयार हो गई है, अब इसको टिश में निकाल लेते हैं देखे ग्रेवी का कलर कितना ही बढ़िया आया है, अब इसमें अंडे एके करके सजा लेते हैं हमें सर्फ करते हुए ये ध्यान रखना है कि अंडे ग्रेवी में टूबे नहीं हरे धनिय से गार्निश कर लेते हैं, विक्टर्स स्पेशल अंडा करी सर्फिंग के लिए बिल्कुल तयार है ये अंडा करी बहुती स्वादिश्ट बनी है क्योंकि इसमें अंडे का जो वाइट पोर्शन है उसमें प्यास, टेमाटर, हरा धनिया और मसाले मिले हुए जो कि इसको बहुती टेस्टी बनाते हैं, इसी लिए ये विक्टर्स स्पेशल अंडा करी है, जो कि बाकी ट्रेडिशनल एक करी से डिफरेंट है इसको हम पराठे, नान या रोटी के साथ सर्फ कर सकते हैं अगर आपको मेरी ये स्पेशल रेसिपी प्रसंद आई हो, तो आप मेरे वीडियो को लाइक और शेयर करें मेरे चैनल विक्टर्स किचिन को सब्सक्राइब करें और बैल आइकन दवाना ना भूलें और अब आपके लिए एक बोनस हमने ये जो डिफ्रेंट स्टाइल से मसाला एक्स बनाई हैं, हम इनको ब्रेकफास्ट में गार्लिक ब्रैट के संग सर्फ कर सकते हैं या इवनिंग टाइंग में स्नेक्स की तरह भी सर्फ कर सकते हैं आशा है आपको मेरी ये रैसिपी प्रसंद आई होगी आप भी बनाईए सब को खिलाईए और अपने अनुभव मेरे संग शेयर करिए जल्दी ही मिलते हैं एक नई रैसिपी के साथ थेंक्यू